हेलो दोस्तों तो स्वागत है आपका मेरे चैनल top hindi anime में। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि Nie Feng कू फैमिली के चीफ को मार देता है, सिर्फ कुछ एल्डर और सी फैमिली का चीफ बच जाता है और उसका कुछ वॉरियर भी। तो ये एपिसोड शुरू होता है सी फैमिली से, जो नी फैमिली के चीफ से फाइट कर रहा होता है। जब कू फैमिली का चीफ मारा जाता है तो फिर सी यांग सरेंडर करने लगता है और बोलता है, मुझे जाने दो। इस बार इस पर नी फैमिली का चीफ बोलता है कि नहीं, आज मैं तुम्हें जाने नहीं दे सकता। और ये सुनकर सी यांग समझ जाता है आज वो यहाँ से सही सलामत नहीं जा पाएगा। तो वो नी फैमिली के चीफ के साथ वापस से फाइट करने लगता है। सी फैमिली और नी फैमिली का दोनों चीफ फाइट कर रहे होते हैं और इन सभी के बीच में कुछ बंदे भागने लगते हैं। तो उसके पीछे अपना हीरो Nie Feng और उसके कुछ फैमिली मेंबर उसके पीछे जाते हैं। अपना हीरो पीछा करता हुआ बोलता है, आज तुम सब बचकर यहाँ से नहीं जा सकते, तुम सबको मरना होगा। अपना हीरो अपने शॉट से सबको मार देता है और वो भी काफी आसानी से। comment में मुझे जरूर बताएं आपको ओवर पावर एमसी कैसा लगता है, क्योंकि मुझे ऐसे एमसी काफी अच्छे लगते हैं। तो अब सीन अपने दोनों चीफ पे शिफ्ट होता है। वो दोनों फाइट कर रहे होते हैं अपने एल्डर्स के साथ। सी यांग जब पिटने लगता है तो वो भीख मांगने लगता है कि मुझे जाने दो, मुझे मत मारो। तभी अपना हीरो Nie Feng आ जाता है और बोलता है कि ये सब तुम्हारे कारण ही हुआ है, तुम मुझे और मेरे फैमिली को मारना चाहते हो। अगर आज मैं मारा जाता तो तुम मेरे डैड और मेरे बाकी फैमिली मेंबर को भी मार देते, तो मैं तुम्हें कैसे छोड़ दूं। सी फैमिली का एल्डर और चीफ बोलता है कि हमने तुम्हें बड़े होते हुए देखा है, हमें तुम छोड़ दो। Nie Feng बोलता है कि मैं तुम्हें मारूंगा नहीं, मगर तुम्हारा कल्टीवेशन बेस मिटा दूंगा। फिर Nie Feng का डैड बोलता है, आज तो हमने कू फैमिली को डिफीट कर दिया, मगर क्या फ्यूचर में जब वो इससे भी ज्यादा ताकतवर को भेजेंगे तो क्या हम उसे भी हरा पाएंगे? इस पर अपना हीरो बोलता है, वो क्या कोई भी पावर हाउस आ जाए मैं किसी से नहीं डरता। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं खत्म होता है। तो Video अच्छा लगा हो तो Video को जरूर एक लाइक देना एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और भी ऐसे एनीमे एक्सप्लेन के लिए। Thank you.